जय श्री राम दोस्तों, स्वागत है आप सभी का the Krishna classes में। यूके ट्रिपल एस सी और यूके पीएससी से संबंधित सभी प्रकार की जानकारी के लिए आप Krishna classes को सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ ही साथ मैं आपको बता देता हूँ कि आने वाली परीक्षाओं में प्रैक्टिस सेट के लिए भी आप Krishna classes को सब्सक्राइब कर सकते हैं। सभी प्रकार परीक्षाओं के प्रैक्टिस सेट बनाने की हम पूरी पूरी तैयारी कर रहे हैं, तो इसके लिए भी आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। बाकी दोस्तों एक अपडेट देना चाहूँगा। सबसे पहले वो अपडेट मेरी है, हालांकि जो स्वास्थ्य है थोड़ा बहुत सही हो चुका है, लेकिन गला अभी भी ख़राब है, बैठा हुआ है, दवाइयाँ चल रही है और गर्म पानी के जो भी वो गर्म पानी का कूला किया जाता है वो भी हो रहा है, तो थोड़ा सा आपको वॉइस के साथ मैनेज करना पड़ेगा। और शुरू करते हैं आज का सबसे बड़ा अपडेट, छात्रों को कोचिंग मुफ्त मिलेगी। तो दोस्तों छात्रों को कोचिंग मुफ्त मिलने वाली है और पेपर जो है वो भी इससे पहले मुफ्त भरे गए थे फॉर्म, मतलब सब कुछ मुफ्त है। कहीं ना कहीं uttarakhand सरकार चाहती है कि आओ तुम फॉर्म भरो, तुम तुम्हें कोचिंग हम फ्री कराएंगे, लेकिन हम सीटें बेचते रहेंगे। तो इससे तो यही आशय होता है, ये नहीं कहेगी कि हम सीबीआई जांच करेंगे, उसके लिए तो ये बात कहेंगे नई भर्तियां पूरी होने के बाद कराऊंगा धांधली की सीबीआई जांच, ये बातें करेंगे, लेकिन ये नहीं करेंगे। और आगे इसमें हम डिटेल में बात करेंगे, लेकिन उससे पहले थोड़ी अपडेट करते हैं। संयुक्त निदेशक समेत 101 अफसरों के खिलाफ चार्जशीट, uttarakhand समेत चार राज्यों के 112 अधिकारी शामिल। छात्रवृत्ति घोटाले में समाज कल्याण विभाग के संयुक्त निदेशक और उपनिदेशक समेत 101 सरकारी अधिकारियों के खिलाफ एसआईटी ने चार्जशीट दाखिल कर दी है। तो ये देखिए दोस्तों किस स्तर पे मतलब अफसर लोग इतने भ्रष्ट हो चुके हैं, होगे भी क्यों नहीं, जिनकी प्रोसेस ही सिलेक्शन होने की सिलेक्शन होने की बहुत ऐसी है, पच्चीस पच्चीस तीस तीस लाख दे के, तो वहाँ पे यही तो अफसर बनेंगे यार, कौन खाएगा uttarakhand को, यही लोग तो खा रहे, पहले अपना पैसा निकाल रहे, उसके बाद इतनी आदत हो जाती है कि खाते रहते हैं। फिर यहाँ पे देखिए मुख्यमंत्री ने एक खुद का सफाई के लिए कहा है। <clears throat> क्या कहा है मुख्यमंत्री ने? उन्होंने कहा मैं सीबीआई जांच कराऊंगा, लेकिन जब हमारे आयोग के भर्ती कैलेंडर पूरे हो जाएंगे। मतलब सीधी सी बात है, जब सारी सीटें बिकी हुई है, ये मैं बेच दूं सारी, तब उसके बाद, मतलब इतने ख़राब एडवाइज़र इनके इतने ख़राब है, क्या है मेरे समझ से बाहर है। आपके अंडर में जब सारी सीटें बिक जाएगी, क्या आप तब जाके वो करवाओगे सीबीआई जांच? और इन्होंने एक बात कही है कि अगर पाँच साल तक, ये देखिए, यदि भर्ती प्रक्रिया पाँच साल तक बंद होगी, अरे सीएम साहब पाँच साल तक बंद हो जाएगी, मतलब सीबीआई पाँच साल लगाएगी, और जो एसटीएफ है, एसटीएफ है उसने पाँच महीने में सब कुछ कर दिया था यूके ट्रिपल एस सी यूके पीएससी का।
तो थोड़ा सा सोचिए, एसआईटी है, एसआईटी ने भी यहाँ पे एक दो महीने में ही कंप्लीट कर दिया था। थोड़ा सा सोचिए यार, सीबीआई पाँच साल लगाएगी क्या? हाँ, मान के चलिए एक साल लगाती है, क्यों आपके हाथ में नहीं है? आप एक साल बढ़ा नहीं सकते छात्रों के लिए क्या? अभी लॉकडाउन में तो आपने बढ़ाया था एक साल, तो इस बार भी आप बढ़ाइए दो साल की, हम सीबीआई जांच करवा रहे हैं, एक साल हम बढ़ा देंगे, सभी छात्र पढ़ाई करिए। तो ये तो आपको सोचना पड़ेगा आप कौन से रास्ते पे जाना चाहते हैं। ऐसे रास्ते पे जिस रास्ते पे उत्तराखंड का भविष्य अंधेरे में जा रहा है, या उस रास्ते पे जिस रास्ते पे, बाकी तो ये है यार, मैं बोल ही किन्हें रहा हूँ किसकी ओर से, लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए। मैं फिर से बोलता हूँ, ये अच्छा नहीं है। आपके अगर एडवाइज़र ऐसे हैं तो उन्हें बदलिए और अच्छे सलाहकार रखिए। बेरोजगार को पर लाठीचार्ज गलत, मांगनी चाहिए माफ़ी। तो देखिए त्रिवेंद्र रावत भी ये बात कर रहे हैं। यहाँ पे देखिए, समस्या का समाधान करने के बजाय पेपरबाजी कर रहे अफसर। हाईकोर्ट तीन सचिवों समेत चार अफसरों को 20 मार्च को कोर्ट में पेश होने के निर्देश। अब जब देखता हूँ ना दोस्तों, ऐसा लगता है जितने भी ऑफिसर हैं ये जो इस तरह से चीज़ों को टालते हैं, हटाते हैं, कुछ ऑफिसर बहुत अच्छे मिलते हैं हमें, बहुत तेज़ी से अच्छे से काम करते हैं, लेकिन जो ये ऑफिसर मैं देखता हूँ ना, इन्हें देख के मेरे को ऐसी फीलिंग आती है ना, ये वही है तीस तीस लाख पंद्रह पंद्रह लाख दे के बने हुए ऑफिसर है सारे के सारे, मुझे ऐसा ही लगता है। हाई कोर्ट ने राज्य में प्लास्टिक निर्मित कचरे पर पूर्ण रूप से प्रतिबंध लगाने को लेकर दायर जनहित याचिका पर सोमवार को सुनवाई की। कोर्ट ने कहा कि समस्या का समाधान करने के बजाय अधिकारी पेपरबाजी कर रहे हैं। कोर्ट ने तल तलख टिप्पणी करते हुए कहा कि अफसर धरातल पर काम नहीं कर रहे हैं। मामले की सुनवाई मुख्य न्यायाधीश विपिन सांघी एवं न्यायमूर्ति मनोज कुमार तिवारी की खंडपीठ में हुई। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे हमारे जो न्यायमूर्ति है मनोज कुमार और विपिन सांघी, इन्होंने भी ये बात कही है। और यहाँ पे देखिए, कोश्यारी बोले मैं तो अब गांव जा रहा हूँ, वहीं रहूँगा। तो कोश्यारी जी है और यहाँ पे कुछ ऐसा गुरु चेले वाला सिस्टम बताया गया है। अब देखते हैं क्या होता है गुरु चेले के बीच। खुला चार धाम यात्रा का पोर्टल, करा ले ऑनलाइन पंजीकरण। तो जितने भी दर्शन दर्शनार्थी है सभी के लिए बहुत अच्छी खबर है। आप सभी लोग ऑनलाइन पोर्टल करवा सकते हैं, अपना पंजीकरण करवा सकते हैं ऑनलाइन से। और उत्तराखंड में पर्यटन स्थल चार धाम आप आइए। ये यहाँ पे दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं आप, ऐसे करें पंजीकरण। ये यहाँ पे वेबसाइट है, यहाँ पे व्हाट्सएप नंबर है, टोल फ्री नंबर है, यहाँ पे आप कॉल भी कर सकते हैं किसी भी प्रकार की समस्या होने पर। तो ये दोस्तों आज की अपडेट है और मैं यही कहना चाहूँगा कि जो हमारे मुख्यमंत्री है, आपने अच्छा किया है, आपने कोचिंग फ्री करी है, आपने पेपर फ्री करे हैं, तो इसका हमें सही दिशा भी दीजिए। हमें ये ना माइंड में सेटअप करवाइए कि पेपर फ्री और कोचिंग फ्री आप इसलिए करवा रहे हैं कि जो वहाँ के छात्र है तीस तीस लाख देने वाले, वो छात्रों के साथ हम बस परीक्षा में बैठे और उन्हें पास करवा के आगे निकले। क्योंकि जो कोचिंग है बच्चा ने यार, हमने चार चार पाँच पाँच साल पहले ही यहाँ पे मेहनत कर रहे हैं, हमने कोचिंगें पढ़ी है, हमें क्या करना फ्री कोचिंग का, हमें तो चाहिए जॉब, और जॉब चाहिए ऐसी जिसमें पहले जांच हो सही से, सीटें बिकी ना हो, जहाँ पे क्वेश्चन आउट ना हो, ऐसी चाहिए, सील खुली ना हो। आप कह रहे हो यहाँ पे यूकेपीएससी कहते हैं कि गाड़ी में सील खुल गई, अरे हो क्या रहा है यार, गाड़ी में, गाड़ियों में सील खुल गई, ऐसे कैसे खुल गई? इससे पहले तो कभी ऐसा मामला नहीं आया। अब क्या आपको शक है नितिन गडकरी पे कि उन्होंने रोड अच्छे से नहीं बनाई? तो जो भी है, uttarakhand की जनता देख सब रही है, भोली नहीं है uttarakhand की जनता, समझ भी रही है, देख भी रही है, और कहीं ना कहीं सबको पता है, बीजेपी, कांग्रेस, uttarakhand क्रांति दल, कोई और दल, जितने भी दल है, सबको पता है एक बात कि भाई हाँ, uttarakhand में पेपर लीक हो रहे हैं और पैसे दिए जा रहे हैं। हाकम सिंह चतुर्वेदी ये सारे जेल के अंदर है। यहाँ पे एक सख्त कानून लाया गया है, लेकिन सख्त कानून में भी जहाँ तक मुझे लग रहा है वो उस, उस छात्र को फंसाया है जिसने पेपर लीक के बारे में बात करी है। तो ऐसे कानून को भी हम बहिष्कार करेंगे। अगर ऐसा ही कानून है उसमें ध्यान से हम पढ़ेंगे पहले कि ऐसे क्या बिंदु है यार, मतलब जो छात्र अगर कोई अर्जी कर रहा है कि यहाँ पे ये हुआ है, आप उसी के खिलाफ चार्जशीट दायर कर रहे हो, तो थोड़ा सा समझना होगा चीज़ों को अच्छे से कि आपको कानून किसके लिए लाना है। कहीं अब पता चल रहा है अपने माफियाओं को बचाने के लिए कानून आप ला रहे हो। और टाइम नहीं मिला मुझे अभी पढ़ने का, तो मैं एक आज या कल उसको डिटेल में पढ़ूंगा, क्या है उसमें, कानून में क्या-क्या बातें रखी गई है, किस तरह से लाया गया है। तो सभी चीज़ें हैं, आप सभी को भी जागना होगा और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करिए और देखिए हालत स्थिति ऐसी है, लेकिन फिर भी मैं करते र-, कहना चाहूँगा कि अभी कुछ भी माहौल इतना गर्म है तो कहीं ना कहीं नकल माफिया शांत होगा और पेपर करवाए जा रहे हैं। अगर इन पेपरों की जहाँ तक मुझे लगता है सीबीआई जांच भी बाद में होती है, पटवारी का तो मुझे पता जाएगा, पक्का जाएगा, पटवारी पुलिस पक्का जाएगा, सीबीआई जांच जिस दिन होगी ये पेपर तो पक्के घुसेंगे। लेकिन आगे कनिष्ठ सहायक हो गया या कुछ आगे फॉरेस्ट गार्ड हो गया, लैब असिस्टेंट हो गया, क्या पता इन पेपरों में बच जाए। ये मैं बोल रहा हूँ चांसेस इसमें नकल माफियाओं के एक्टिव होने के चांसेस दस परसेंट है, फेयरली होने के चांसेस नाइन्टी परसेंट है। तो मैं कहता हूँ आप सभी लोग पढ़ाई भी करते रहिए यार, जब नहीं समझ रहे ये लोग तो हम क्या कर सकते हैं, जाहिल सरकार है। अब ये तो ये थोड़ी अपने भविष्य के साथ खेलते रहेंगे, हम बैठे रहेंगे नहीं सीबीआई जांच होगी। हम पढ़ाई भी करेंगे, पढ़ने वाले छात्र हैं तो हम पढ़ाई भी करेंगे, लेकिन लड़ते रहेंगे यार, जब तक हो सकता है तब तक लड़ेंगे। इस प्रकरण को जिन्होंने हमारे साथ ये बुरा खेला है, वीडियो भी पीडीओ वन दारोगा, मतलब बड़ा दर्द हुआ है हमें दिया गया इस तरह से। हम चार चार पाँच पाँच नंबर से अगर रह रहे हैं ना, तीन तीन चार चार नंबर से, तो उसमें भी हमें ये नहीं लग रहा है ये हम अपने नंबर है, हमने और मेहनत करनी चाहिए। हमें लग रहा है यार सीटें बिकी है, खा गई, डेढ़ सौ सीटें खा गई, दो सौ सीटें खा गई, पता नहीं क्या पता ज़्यादा खा गई हो। तो ऐसी फीलिंग हमारे अंदर आ रही है, तो ये अच्छा नहीं है किसी भी प्रदेश के लिए, अच्छी चीज़ें नहीं है। मैं फिर से बोलूँगा ये अच्छी चीज़ें नहीं है, इस पर सोचने वाला विषय है। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, आप सभी लोग भी सोचिए। एक बात तो सभी को पता है यार, धांधली तो हुई है और सीबीआई जांच भी होनी चाहिए सीटिंग जज के निगरानी में। तो बाकी दोस्तों आप सभी की मर्जी है, वीडियो को शेयर करिएगा अगर पसंद आती है। और अभी शा, शाम तक मैं एक प्रैक्टिस प्रैक्टिस सेट डाल दूंगा। थोड़ा सा वॉइस प्रॉब्लम है, वॉइस में दिक्कत आ रही है मेरे, क्योंकि आप सभी को क्या ही बताए वहाँ पे किस तरह से क्या था, लेकिन दिक्कतें हैं और ख़ुद को हम रीजनरेट कर रहे हैं, अपनी एनर्जी वापस लाने की कोशिश कर रहे हैं, उस कंडीशन से बाहर आने की कोशिश कर रहे हैं। बाकी दोस्तों आप सभी का प्यार बनना रहना चाहिए। नमस्कार, मिलते हैं अगले वीडियो में। अपना ध्यान रखना, अपनों का ध्यान रखना। जय हिंद, जय भारत और जय uttarakhand.